हेलो फ्रेंड्स, UPSC हिंदी के स्टडी प्लेटफॉर्म में मैं शुभम मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूँ। Environment and ecology के सेक्शन में हम लोगों ने छः से सात लेक्चर किए हैं और ये जो लेक्चर है इसमें हम न्यूट्रिएंट साइकिल, जिसे पोषक चक्र कहते हैं, उसे करने की कोशिश करेंगे। कहीं-कहीं पर बायोकेमिकल साइकिल भी लिखता है, जिसे जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। जैव भू रासायनिक चक्र। देखते हैं कि पोषक चक्र होता क्या है। देखिए, न्यूट्रिएंट्स जो है वो हम लोग के वायुमंडल में या फिर मृदा में या फिर पेड़ पौधों के, मनुष्यों के, सबके अंदर से होकर के गुजरते रहते हैं या उपस्थित रहते हैं। ये पोषक तत्व जीवित यानी कि बायोटिक फैक्टर्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि जो पोषक तत्व हमें मिलेगा उसी से हमारी ग्रोथ होगी और वृद्धि होना किसी सजीव का लक्षण है, एक लक्षण है, मतलब कई लक्षणों में से एक लक्षण ये भी है कि उन सजीवों में वृद्धि होती है। ठीक है, वो वृद्धि किसी प्रकार की हो सकती है, लंबाई में वृद्धि हो सकती है, चौड़ाई में वृद्धि हो सकती है, उम्र में वृद्धि हो सकती है, यानी कि एजिंग प्रोसेस दिख रहा है। तो ये सब सजीवों का लक्षण। तो देखते हैं है क्या। मैं चीज़ें इंग्लिश में लिखा हूँ, हिंदी में एक्सप्लेन करूंगा और फिर हिंदी में लिख भी दूंगा जहाँ पर ज़रूरत होती है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मतलब UPSC हिंदी पर नए हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। पूरा लेक्चर देखने के लिए environment and ecology का आप लेक्चर के पहले लेक्चर से जो प्लेलिस्ट बनी हुई है या आने वाले समय में बन जाएगी, उसमें से आप जो है <clears throat> देख करके पढ़ सकते हैं। किसी भी एग्जामिनेशन की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर उसमें environment का सेक्शन आता है तो मैं जो बेसिक्स पढ़ा दूंगा उसी बेसिक के बिल्डिंग ब्लॉक्स पर ही जो है क्वेश्चंस आएंगे। तो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सेक्शन चल रहा है। चलिए, <clears throat> लिख रहा है कि nutrient in the ecosystem never end, मतलब जो भी पोषक तत्व होते हैं इकोसिस्टम में, पारिस्थितिकी में, वो कभी खत्म नहीं होते। ये चीज़ याद रखनी है कि पोषक तत्व जो भी होते हैं वो हमारे इकोसिस्टम यानी कि पारितंत्र में कभी भी खत्म नहीं होते, but recirculate till infinite times, और अनंत काल तक जो है उनका चक्रण चलता रहता है। रीसर्कुलेट मतलब चक्रण चलता रहता है उनका, कब तक? इनफाइनाइट टाइम्स तक उनका चक्रण चलता रहता है। तो पहला तो ये हो गया। फिर कह रहा है कि so the different components of ecosystem movement of nutrient is called nutrient cycle. So within the <clears throat> यानी कि जो इकोसिस्टम के अन्य घटक हैं, जो परितंत्र है हम लोग का, उसके जो विभिन्न घटक होते हैं, उन घटकों में जो न्यूट्रिएंट का मूवमेंट है, यानी कि न्यूट्रिएंट का जो च, चलना है, चालन है, गतिशीलता है, इसे ही हम लोग न्यूट्रिएंट साइकिल या पोषक पोषण चक्र कहते हैं। ठीक है, आशा करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा। मैंने कहा है कि इकोसिस्टम में जो न्यूट्रिएंट है वो निरंतर चलते रहते हैं, एक सतत प्रक्रिया के द्वारा चलते रहते हैं। यानी कि एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में गए, ऐसे समझिए कि सी ओ टू का इमिशन हुआ, ठीक है, हमारे अंदर से सी ओ टू का इमिशन हुआ, इमिशन होने के बाद कुछ चीज़ें उसकी वायुमंडल में चली गई, कुछ को पौधों ने एब्जॉर्ब कर लिया, पौधे उसको प्रोसेस किए, कहीं जड़ों को भेज दिया गया, ठीक है, पौधों के प्रोसेस करने के बाद फिर उसमें ऑक्सीजन बनती है, लेकिन जो बची हुई सी ओ टू है, मान लीजिए कि जो बची हुई सी ओ टू है वो कुछ महासागरों द्वारा अवशोषित कर ली गई, या अन्य ऐसे पेड़ पौधे जो सी ओ टू का यूज़ कर रहे हैं, और फिर ये धीरे धीरे एक सर, सर्कल के द्वारा जो है सर्कुलेट होती रहती है, निरंतर प्रक्रिया ये चलती रहती है। सेम यही नाइट्रोजन का है, सेम यही आपके ऑक्सीजन की प्रोसेस है। तो जितनी भी साइकिल्स है वो आज हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। काफ़ी छोटा सा टॉपिक है जो 30 से 35 मिनट में ख़त्म हो जाएगा, तो बस बने रहिए पेशेंस के साथ। बायोकेमिकल साइकिल किसे कहते हैं? जैसे पोषण साइकिल या Nutrient Cycle जो होता है वो एक शॉर्टर टर्म है, जबकि उसका जनरल टर्म अगर बात किया जाए या बड़े तौर पर अगर उसे बात किया जाए तो उस साइकिल को हम लोग बोलते हैं बायोकेमिकल साइकिल, भू जैव जैव भू रासायनिक चक्र। यानी कि सेम चीजें बिल्कुल सेम है, बस इसमें यह कहता है कि अबायोटिक यानी कि अभौतिक तत्वों से, अभौतिक तत्वों से भौतिक, सॉरी, अजैविक तत्वों से जैविक तत्वों में रूपांतरण और पुनः जैविक तत्वों से किन्हीं किन्हीं माध्यम से अजैविक तत्वों में रूपांतरण ही आपका जैव भू रासायनिक चक्र या बायोकेमिकल साइकिल कहलाता है। ये बायोजियोकेमिकल साइकिल कहलाता है, ठीक है, उसको करेक्ट कर लीजिएगा। <clears throat> यानी कि दोनों चीजें सेम है। अब आता है दो तरह की साइकिल्स होती हैं, क्या कौन कौन सी साइकिल्स होती हैं? तो एक होती है आपकी गैसियस साइकिल और दूसरी होती है सेडिमेंट्री साइकिल। गैसियस साइकिल को आप जान ही रहे हैं क्या कहा जाएगा, इसको गैसीय चक्र कहा जाएगा और इसको आपका कहा जाएगा अवसादी चक्र। ठीक है, ये जो प्रकार होते हैं पोषण चक्र के, ये दोनों Nutrient Cycle के ही टाइप हैं। ये किसके अकॉर्डिंग होते हैं? तो ये स्टोरेज के अकॉर्डिंग होते हैं कि किस टाइप का स्टोरेज होगा, उस लिए दो तरह का डिवीजन होता है। अब इसमें क्या क्या आता है गैसियस साइकिल या गैसीय चक्र में क्या क्या आता है? वाटर साइकिल आती है यानी कि एच के बारे में कैसे कैसे वो वर्क करता है ये हम पढ़ेंगे। फिर आता है कार्बन साइकिल, कार्बन चक्र। फिर आता है Oxygen Cycle, Nitrogen cycle. और इधर आता है फास्फोरस और सल्फर सेडिमेंट्री साइकिल्स में आता है। सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे वाटर साइकिल पढ़ना। तो ये वाटर साइकिल के बारे में जानते हैं। सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि जो भी हमारा आपका जैवमंडल होता है, जैवमंडल क्या है, ठीक है, ये जैवमंडल है, यानी कि ये स्थल मंडल है, ये वायुमंडल है, ये जलमंडल है, और इन तीनों के एक कुमुलेटिव यानी कि इन तीनों के सुपर पोजीशन से जो बनता है उसे हम लोग कहते हैं जैवमंडल। यानी कि इसमें जीवन यापन, पशु पक्षी, ये सारी चीज़ें रहना, ठीक है, जो पॉसिबिलिटी उनके लिए जो अनुकूलित एक वातावरण प्रदान करता है वो जैवमंडल प्रदान करता है और उसी में सब लोग रहते हैं। तो जैवमंडल जो है वहाँ पर जो वाटर साइकिल होती है वहाँ पर पानी किस किस तरह पाया जाता है, तो हमें पता है कि पानी पाया जाता है सॉलिड, लिक्विड और गैस में। सॉलिड, लिक्विड और गैस में भी three fourth of total earth, यानी कि अर्थ का जितना एरिया है, हमारी पृथ्वी के टोटल क्षेत्र का तीन बटा चार हिस्सा पानी पाया जाता है। उसके साथ ही अगर बात की जाए पोर्टेबल फ्रेश वाटर की, पीने योग्य स्वच्छ जल की, तो वो एक प्रतिशत से भी कम पाया जाता है। ग्लेशियर्स के फॉर्म में भी पानी बहुत ज़्यादा नहीं पाया जाता, लगभग 2.1% टू 3% का वेरिएशन होता है जो पानी आपके टोटल अर्थ पे ग्लेशियर के फॉर्म में पाया जाता है, यानी कि जमा हुआ जो पानी है वो दो दशमलव एक प्रतिशत के आसपास पाया जाता है। तो देखिए स्टार्ट कैसे होता है, क्योंकि मैंने बताया कि सॉलिड, लिक्विड और गैस, ठोस, द्रव और गैस के रूप में आपका पानी जो है वो एग्जिस्ट करता है बायोस्फीयर में, यानी कि जैवमंडल में। और इन्हीं तत्वों के चक्रण को, यानी कि एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में जो चेंज होता है, सॉलिड का लिक्विड में, लिक्विड का गैसियस फॉर्म में चेंज होना एंड फर्दर उसका सॉलिड फॉर्म में चेंज होना ही आपका जल चक्र कहलाता है। होता क्या है कि जब भी जल जो है, जैसे जल स्रोत है कोई भी, यानी कि वाटर बॉडीज है, चाहे वो ओशियंस है, चाहे वो आपका रिवर्स है, चाहे पॉन्ड्स है, तो वहाँ से जो भी इवापोरेशन या वाष्पीकरण होता है, जैसे मैंने क्या दिखाया कि वाटर सोर्स है, ये एच टू ओ का सोर्स है, यहाँ से इवापोरेशन होता है यानी कि वाष्पीकरण होता है, और वाष्पीकरण के द्वारा वायुमंडल में वाष्प के रूप में पहुँचता है। किसके रूप में पहुँच रहा है? गैसियस के रूप में या वेपर के रूप में पहुँचता है। और इसके अलावा जो होता है, बाकी जल को पेड़ पौधे अवशोषित कर लेते हैं अपने काम के लिए, और जितना एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ पत्तियों के पास या तनों के पास पहुँचता है उसे फिर से जो है वायुमंडल में आपका छोड़ दिया जाता है। <clears throat> ठीक है, यानी कि ये भी वाटर वेपर निकालना है। इसको देख कैसे सकते हैं? तो अगर पौधों की पत्तियाँ जो होती हैं जिनके पीछे पर्णरंध्र होता है, स्टोमेटा जिसको बोलते हैं, ठीक है, पौधों की पत्तियों के पीछे छेद होता है, इस पर अगर एक पॉलिथीन बांध दी जाए, ये छोटे क्लास का एक्सपेरिमेंट है, एक्सपेरिमेंट क्या बोल, पॉलिथीन अगर बांध दी जाए और नेक्स्ट मॉर्निंग को अगर आप आके देखेंगे तो उस पॉलिथीन के अंदर छोटी-छोटी बूंदें जो है चिपकी होंगी, जलवाष्प के कारण वाटर वेपर चिपके होंगे। तो ये वाटर वेपर कहाँ से आते हैं? बेसिकली होता ये है कि पौधे की पत्तियां जो है वो जलवाष्प को यानी कि वाटर वेपर को वायुमंडल में छोड़ती हैं, ठीक है। तो उसके द्वारा भी जो है वाटर वेपर के फॉर्म में वायुमंडल में आता है। <clears throat> इसके अलावा क्या होता है, जब ये आपका ऊपर की ओर उठता है, जब ये धीरे-धीरे गर्म होगा ऊपर की ओर उठेगा, क्योंकि गर्म या हल्की चीजें, हल्की या देखिए गर्म होगी तो हल्की हो जाएगी, हल्की हो जाएगी तो ऊपर की ओर एयर के साथ उठ जाएगा वाटर वेपर। जब ऊपर उठ जाएगा तो ऊपर जाने के बाद फिर क्या होगा कि वो ठंडा होना स्टार्ट होगा। और जब ये ठंडा, जब ठंडा होने से पहले के प्रोसेस में क्या होगा, ढेर सारा एक जगह एक्युमुलेट हो जाएगा, इकट्ठा हो जाएगा। इकट्ठा होने के बाद बादल की तरह से दिखाई देगा। और जब फर्दर ठंडा होगा तो इनके अंदर होता है संघनन, यानी कि वर्षा की बूंदों में रूपांतरण। वो जो गैसियस फॉर्म में वाटर वेपर गया है वो अब वर्षा की बूंदों के रूप में यानी कि पानी की बूंदों के रूप में रूपांतरित होता है और फिर वो रेनफॉल यानी कि वर्षा के द्वारा धरती पर पुनः आ जाता है, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस है कि कैसे कैसे जो है गैसियस फॉर्म में निकलता है, पानी इवेपोरेट होता है, इवेपोरेट होने के बाद ऊपर जाता है, ऊपर जाने के बाद ठंडा होता है, ठंडा होने के बाद फिर नीचे आ जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि पृथ्वी पर अब अलग-अलग जगह जाएगा। पृथ्वी पर जहां भी बारिश होगी वहां क्या होगा, कुछ जल तो अवशोषित कर लिया जाएगा जल पृथ्वी के द्वारा, ठीक है, एब्जॉर्ब बाय लैंड, कुछ जल तो अवशोषित कर लिया जाएगा, कुछ आपके तालाबों में चला जाएगा, कुछ रिवर्स में चला जाएगा, कुछ ओशियंस में चला जाएगा। यानी कि प्रोसेस क्या-क्या हो रही है इस, इस पूरे चक्र में, प्रोसेस क्या-क्या हुई। कुछ फ्रोजन हो जाएगा एनी हाउ अगर बहुत ठंडी जगहों पर बारिश होती है तो, तो उसमें प्रोसेस क्या-क्या हुई। पहला हुआ अवशोषण यानी कि एब्जॉर्प्शन, पहला अवशोषण या एब्जॉर्प्शन हुआ जलीय चक्र में। दूसरा वेपराइजेशन यानी कि वेपराइजेशन हुआ, वाष्पीकरण हुआ। तीसरा वर्षण हुआ, ठीक है। और ये तीनों क्रिया हो कहाँ रही हैं, स्थल मंडल में हो रही हैं, वायुमंडल में हो रही हैं और जलमंडल में हो रही हैं, यानी कि हाइड्रोस्फीयर में हो रही हैं, एटमॉस्फेयर में हो रही हैं और लिथोस्फीयर में हो रही हैं। और इन्हीं तीनों को मिला करके जो एक कॉमन एरिया आता है उसे हम लोग कहते हैं बायोस्फीयर, जैवमंडल, ठीक है। अगर आप UPSC हिंदी के टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है T dot M E U P S C Hindi four C S, ठीक है। <clears throat> या फिर अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो यहाँ पर दो नंबर लिखे हुए हैं, आप इन नंबर्स पर जो है अपनी कोई भी रिलेटेड क्वेरीज, किसी भी तरह की शिकायत, सुझाव, कुछ भी आप इन नंबरों पर दे सकते हैं और पूछ सकते हैं। बाकी बहुत सारी टेस्ट सीरीज और अदर चीज़ें चल रही हैं, आप इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करके देख सकते हैं। बाकी चीज़ें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई हैं।
तो देखिए उसी चीज़ का एक यहाँ पर पिक्टोग्राफिक रिप्रेजेंटेशन है। तो देखते हैं इसमें पिक्टोग्राफिक रिप्रेजेंटेशन में कहीं से भी स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए कि ये रिवर और पॉन्ड है। रिवर और पॉन्ड से सूर्य की रोशनी पड़ती है इस पर, और सूर्य की रोशनी पड़ने के साथ इवापोरेशन या वाष्पीकरण स्टार्ट होता है। ये वाष्पीकरण में निकली हुई जो जितने भी वाष्प हैं वो आपके बादल के रूप में पहुँचते हैं और यहाँ पर कंडेंसेशन स्टार्ट होता है। कंडेंसेशन यानी कि संघनन स्टार्ट होने के बाद वर्षा की कुछ बूंदें जो है, रेनफॉल का प्रेसिपिटेशन होता है, वो नीचे गिरती हैं, नीचे गिरती हैं, ट्रीज़ के पास आता है, कुछ लैंड फॉर्म्स में पड़ता है, कुछ परकोलेशन होता है। परकोलेशन मतलब क्या होता है? हाँ फ्रेंड्स, तो मैं बता रहा था कि फिर वो प्रेसिपिटेशन के फॉर्म में आता है, यहाँ आपके ट्रीज़ पर, लैंड मास पर, ज़मीन पर, हर जगह आता है। परकोलेशन मैं बता रहा था, परकोलेशन मतलब होता है पानी रिसाव, यानी कि ये रिसाव के द्वारा कहाँ जाता है, भूमि के अंदर चला जाता है, ठीक है। और फिर ये पॉन्ड, रिवर सबका जल स्तर बढ़ा करके वहाँ दिखने लगता है। फिर इसी प्रकार ये साइकिल चलती रहती है। तो यही है आपकी वाटर साइकिल। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। दूसरी साइकिल है कार्बन साइकिल, कार्बन चक्र। कार्बन चक्र क्या है? कार्बन चक्र हम समझेंगे कि पृथ्वी पर जितनी भी चट्टानें हैं या फिर महासागर, वायुमंडल, मृदा या फिर फॉसिल्स फ्यूल यानी कि जीवाश्म ईंधन, इन सब के साथ साथ जंतुओं में, मृदा में, हम लोगों में, सब में कार्बन संचित होता है। हमने बचपन में पढ़ रखा होगा, अगर आप साइंस के विद्यार्थी होंगे, विज्ञान के विद्यार्थी होंगे, तो आपको पता होगा कि हमने कार्बन डेटिंग एक पढ़ रखा है। कार्बन डेटिंग में कार्बन का एक समस्थानिक सी फोर्टीन से कार्बन डेटिंग करते हैं, अ, उसे रेडियो एक्टिव तत्व बताते हैं और कहते हैं कि सभी व्यक्ति, मनुष्य और अन्य जीव जंतुओं के अंदर वो उपस्थित होता है। तो जितनी मात्रा उसकी क्षय हो चुकी होगी आज तक, चूँकि रेडियो एक्टिव तत्व है तो उसकी एक निश्चित मात्रा जो है क्षय होती रहती है, विघटित होती रहती है, डिकम्पोज होती रहती है। तो डीकेइंग, आफ्टर डीकेइंग यानी कि विघटन के बाद उसकी जितनी मात्रा निश्चित अभी बची होगी उस व्यक्ति में, उस मनुष्य में, उस जीव जंतु में, पेड़ पौधे में, रॉक में, किसी भी चीज़ में, तो वो हम लोग ज्ञात कर लेते हैं और हमें पता होता है कि स्टार्टिंग में रहा होगा तो हंड्रेड परसेंट टाइप का रहा होगा। फिर हम देख लेते हैं कि कितनी मात्रा विघटित हो चुकी है, यानी कि उसकी हाफ आयु। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, <clears throat> मान लीजिए कि कोई व्यक्ति का आधा समय, ठीक है, मतलब एग्जांपल बना नहीं पा रहा अभी, बता रहा हूँ फिर से, देखिए एग्जांपल बना के बता रहा हूँ कि जैसे मान लीजिए कि आप बाजार मार्केट से कोई सामान लेके आए, अचार लेके आए, सपोज करिए, बढ़िया एग्जांपल है क्योंकि ये साल साल कई साल चल सकता है। आप एक अचार का पैकेट खरीद के ले आए, उस अचार के पैकेट पे लिखा है कि तीन महीने में ये आधा खराब हो जाएगा, ओके। तो आपने तीन महीने इंतजार किया, यानी कि वो अचार आधा खराब हो चुका है। उसके तीन महीने बाद फिर आधा और ख़राब होगा, तो जितना आधा ख़राब हुआ है उसका आधा और ख़राब होगा, यानी कि अब ट्वेंटी फाइव परसेंट बचा। पहले हंड्रेड था, फिर फिफ्टी ख़राब हुआ तो फिफ्टी बचा, अब फिफ्टी का फिफ्टी ख़राब हुआ यानी कि ट्वेंटी फाइव बचा, अब ट्वेंटी फाइव का फिफ्टी ख़राब होगा यानी कि साढ़े बारह बचेगा। अब साढ़े बारह का जब फिफ्टी ख़राब होगा तो सिक्स पॉइंट टू फाइव बचेगा। तो इसका मतलब ये है कि वो अनंत काल तक चलता रहेगा, वो कभी पूरी तरह से ख़त्म नहीं होगा। यानी कि किसी भी चीज़ का अगर आधा किया जाए तो वो अनंत काल तक आप आधा करते रहेंगे, वो कभी ख़त्म नहीं होगा, जितना भी बचेगा उसका फिर आधा हो सकेगा। तो इसी विधि से कार्बन फोर्टीन के माध्यम से निकालते थे। तो यानी कि कार्बन जो है लगभग लगभग हर चीज़ में जो भी हम लोग अपनी आंख से देख रहे हैं उसमें विद्यमान होता है। होता क्या है कि कार्बन जो है पेड़ पौधे जो है संश्लेषित करते हैं, उससे ऑक्सीजन बनाते हैं, ठीक है, और फिर वो बायोमास में संचित हो जाता है। वहाँ से क्या होता है कि हम <clears throat> हम लोग के श्वसन के द्वारा फिर निकलता है, या मृत कार्बनिक पदार्थ हैं, कोई भी डेड कार्बनिक मैटर्स हैं, उनके डिकम्पोजिशन से भी निकल रहा है कार्बन। उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि वॉल्केनिक इरप्शन हो गया, ज्वालामुखी उद्गार हो रहा है, जंगल में आग लग गई, वनों की आग से, या फिर लकड़ी और ईंधन जो हम लोग जलाते हैं उससे, हर जगह से कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में निकल रहा है। फिर जो हमारे ओशियंस होते हैं वो भी सी ओ टू जो है एब्जॉर्ब भी करते हैं और उत्सर्जन भी करते हैं, उसका एमिशन भी करते हैं। तो कुल मिला के कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में या डायरेक्टली कार्बन के फॉर्म में वो निकल रहा है वायुमंडल में, और एक प्रोसेस से दूसरे प्रोसेस में जो है वो चक्रण कर रहा है। तो इसे ही हम लोग कहते हैं कार्बन साइकिल। चलिए एक बार देख लेते हैं साइकिल है क्या। <clears throat> जैसे स्टार्ट करते हैं डेड ऑर्गेनिज्म से और अपशिष्ट पदार्थों से, गार्बेज। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। यहाँ से जो आपका है वो स्टार्ट होगा आपका एनिमल रेस्पिरेशन से, सॉरी वहाँ से नहीं स्टार्ट होगा, एनिमल रेस्पिरेशन से या प्लांट रेस्पिरेशन से स्टार्ट होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है प्लांट रेस्पिरेशन और एनिमल रेस्पिरेशन से स्टार्ट होता है। फोटोसिंथेसिस के द्वारा, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, सनलाइट के माध्यम से सी ओ टू के फॉर्म में निकलती है कार्बन डाइऑक्साइड। आपको पता है हम लोग के द्वारा या हम लोग के द्वारा निकलती है सी ओ टू, फिर फोटोसिंथेसिस में यूज करते हैं प्लांट, प्लांट के रेस्पिरेशन में सी ओ टू यूज की जाती है। फिर ये चीज़ आती है फैक्ट्रीज के द्वारा बहुत सारा इमिशन होता है कार्बन डाइऑक्साइड का, ठीक है, और ये फिर यूज़ की जाती है आपके प्लांट के रिस्पिरेशन में।
डेड डेड ऑर्गेनिज्म, ठीक है, और गार्बेज के द्वारा सी ओ टू निकलती है, कार्बन निकलती है, और ये फिर रिस्पायरेशन की जाती है प्लांट के रूप में। तो एक दूसरे से साइकिल जो है हर जगह से कार्बन निकल रही है और प्लांट के द्वारा रिस्पायरेट की जा रही है। यही पूरा फंडा है, पूरा प्रोसेस है। अगर हम लोग देखें तो वॉल्केनिक इरप्शन के द्वारा यानी कि ज्वालामुखी उद्गार के द्वारा, फायर इन वाइल्ड लाइफ, जंगलों में आग के द्वारा, वुड फ्यूल, ठीक है, वुड फ्यूल के द्वारा सी ओ टू जो है वो निकल रही है। और लास्ट पॉइंट जो मैंने आपको बताया कि ओशियंस जो है अब्जॉर्ब करते हैं और इमिट करते हैं सी ओ टू को। तो ये साइकिल भी यहाँ पर खत्म होती है। ऑक्सीजन साइकिल क्या है? ऑक्सीजन बाई साइकिल भी सेम है जैसे कार्बन साइकिल होती है, बस ऑक्सीजन जो है वो आपके ऐसे रॉक से या फिर मिनरल से इस तरह की चीज़ों में नहीं पाया जाता है। <clears throat> तो उस प्रकार के टूट फूट से ऑक्सीजन नहीं निकलती है, या फिर मरे हुए पदार्थों से के डिकम्पोजिशन से, अपघटन से ऑक्सीजन नहीं निकलती। ऑक्सीजन कहाँ से इमिट होती है? पेड़ पौधों से इमिट होती है, ठीक है। ये सी ओ टू को एब्जॉर्ब करता है और यहाँ से ओ टू इमिट होती है। उसके बाद इमिशन जो होता है ओ टू का वो आता है फोटोसिंथेसिस के द्वारा, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण द्वारा ओ टू यहाँ पर <clears throat> निकलती है। फिर वो रिस्पायरेट किया जाता है, सांस लिया जाता है आपका ओ टू किसी भी जानवर के द्वारा या मनुष्य के द्वारा, और फिर ये क्या करता है वायुमंडल में सी ओ टू के फॉर्म में छोड़ देता है, ओ टू को कार्बन के साथ रिलेट हो जाता है और छोड़ देता है, और छोड़ने के बाद प्लांट जो है उसको पुनः प्रोसेस करते हैं। तो यही सिंपल सी ऑक्सीजन चार्ज साइकिल है। इसके विषय में मैं थोड़ा सा आपको बता देना चाहता हूँ कि <clears throat> जो भी अ, अ, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया है, फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया है, उसमें जितने भी ऑटोट्रॉप्स हैं, स्वपोषी पौधे हैं, हरे पौधे हैं, ठीक है, वो ऑक्सीजन को क्या करते हैं, पैदा करते हैं, वो प्रोड्यूसर हैं ऑक्सीजन के, और ये फिर वायुमंडल में पहुँच जाती है। उसके अलावा खनिज ऑक्साइड, जिसमें भी जैसे मान लीजिए कि कोई भी मिनरल है जिसमें ऑक्साइड है, जो ऑक्साइड के फॉर्म में है, मैंने बताया कि अभी मिनरल्स में डायरेक्टली नहीं पाए जाते हैं, तो डायरेक्टली उसमें नहीं पाए जाते हैं जिसमें ऑक्साइड नहीं फॉर्म कर रहा है, ठीक है, जिसमें सल्फाइड फॉर्म कर रहा है उसमें नहीं पाए जाएँगे, लेकिन ऑक्साइड्स है तो ऑक्साइड के टूट फूट से भी जो ऑक्सीजन निकलती है वो आपके वायुमंडल में पहुँचती है। ऑक्सीजन साइकिल जो है वो एक कंपैरेटिवली थोड़ी सी टफर साइकिल है, मतलब थोड़ी सी कठिन साइकिल है, क्योंकि O2 के रूप में बहुत कम समय तक रहती है, जल्दी या तो वो वाटर में घुल जाएगी या तो फिर ऑक्साइड फॉर्म कर लेगी या फिर हाइड्रोजन के साथ जल बना लेगी। तो इस प्रकार से जो है उनका संयोग होता रहता है, तो फ्री फॉर्म में ऑक्सीजन कम पाई जाती है। जो वायुमंडल में इसकी उपस्थिति है ऑक्सीजन की, वो आपको पता होगा 21% होती है लगभग लगभग। ऑक्सीजन का चक्रण CO2 होता है और H2O दोनों के साथ मिल के होता है। जो भी साइकिल चलती है वो CO2 और H2O के फॉर्म में चलेगी, दोनों में ऑक्सीजन होती है। <clears throat> अगर ऑक्सीजन की रिसाइकिल की बात करें कि ऑक्सीजन कितने टाइम में रिसाइकिल्ड हो जाती है, तो लगभग 2000 साल लगते हैं ऑक्सीजन के रिसाइकलिंग में। और वहीं अगर कार्बन की बात की जाए तो कार्बन केवल 300 साल में जो है रिसाइकलिंग कर लेता है। वायुमंडल में जो भी ऑक्सीजन एक्यूमुलेट रहती है, इस प्रकार ये सारी प्रोसेस होती रहती है। नेक्स्ट आता है नाइट्रोजन साइकिल। तो नाइट्रोजन साइकिल में कई सारे टर्म्स आएंगे, जैसे नाइट्रोजन फिक्सेशन आता है। अब फिक्सेशन दो तरह से होता है, पहला होता है आपका जो भी बिजली चमकना होता है या फिर वाटरफॉल होता है, रेनफॉल होता है, ठीक है। तो पहला तो बिजली के चमकने से हो सकता है, दूसरा आपका <clears throat> रेनफॉल या वर्षा द्वारा हो सकता है। और दूसरा क्या है, इसी में फर्दर एक जो है वो है आपका नाइट्रोजन फिक्से, फिक्स, फिक्सेशन के जो बैक्टीरियाज आते हैं, ठीक है ना, यानी कि जैविक रूप से जो नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है। फिर इसमें एक अमोनिफिकेशन होता है, एक नाइट्रिफिकेशन होता है। तो कुछ प्रोसेसेस हैं नाइट्रोजन साइकिल में, जिसमें जैसे अमोनिया के फॉर्म में जब नाइट्रोजन पाई जाएगी, ठीक है, या नाइट्राइट के फॉर्म में पाई जाएगी, या नाइट्रेट के फॉर्म में पाई जाएगी, ठीक। तो अलग अलग टाइप का उसका <clears throat> या डी डीनाइट्रिफिकेशन करना है, समझ लेते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि 79% लगभग लगभग नाइट्रोजन जो है हमारे वायुमंडल में पाई जाती है। अब वायुमंडल में सबसे बड़ा अगर संग्राहक की बात की जाए, यानी कि जिसके पास नाइट्रोजन सबसे ज्यादा है, तो वो है आपका, मतलब वायुमंडल में सबसे ज्यादा गैस कौन सी है, वही कह रहा है, सबसे बड़ा संग्राहक गैस कौन सी है, तो वो नाइट्रोजन है। लेकिन वायुमंडल में डायरेक्टली नाइट्रोजन का यूज नहीं किया जाता है, कभी-कभी उसे नत्रजन भी लिखता है हिंदी में, तो उसका डायरेक्टली यूज नहीं किया जा सकता है, ना किसी जीव के द्वारा किया जाएगा, ना किसी प्लांट के द्वारा किया जाएगा। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन जो है वो त्रिबंधीय संरचना है, इतना आसान नहीं है इसके बॉन्ड को ब्रेक करना, इसलिए लगभग लगभग जो है इन इनएक्टिव टाइप की गैस है, यानी कि बहुत रिएक्टिव नहीं है, इस इस तरह समझिए, इनएक्टिव नहीं समझिए, बहुत लेस रिएक्टिव है और क्रियाशील टाइप की है। इसको अगर क्रिया कराना है तो इसे अमोनिया के रूप में बदलना पड़ता है या नाइट्रेट के रूप में बदलना पड़ता है। तो जो भी प्लांट इसको यूज करते हैं, या तो अमोनिया या तो नाइट्रेट या नाइट्राइट, ठीक है, किसी फॉर्म में चेंज करके ही फिर उसका यूज करते हैं। अब जितनी भी नेचुरल रॉक्स होती हैं, यानी कि प्राकृतिक चट्टानें होती हैं, उसमें भी नाइट्रोजन नहीं पाई जाती है। पॉइंट नोट कर लीजिएगा कि जितनी भी नेचुरल रॉक्स हैं, प्राकृतिक चट्टानें हैं, उसमें नाइट्रोजन नहीं पाई जाएगी, ठीक है। <clears throat> इसीलिए जब मिट्टी का निर्माण होता है तो उसमें भी नाइट्रोजन क्या होती है, एब्सेंट होती है, यानी कि अनुपस्थित होती है। इस प्रकार जो इकोसिस्टम है उसके जैव भार में, ह्यूमस में जो नाइट्रोजन है वो बहुत ही अनेक लाखों वर्षों के जो बायोलॉजिकल प्रक्रिया है उसका परिणाम होती है। फिर से बता रहा हूं, जो भी हमारा जैव भार है यानी कि बायोमास है या फिर ह्यूमस है जो मिट्टी में पाया जाता है, उसमें जो भी नाइट्रोजन है वो लाखों लाखों वर्षों का परिणाम होती है। <clears throat> मैंने बताया कि नाइट्रोजन साइकिल में नाइट्रोजन का जो एंट्री है, ठीक है, तो मैं आपको बता रहा था कि नाइट्रोजन साइकिल में जो भी आपका डायरेक्टली तो पाया नहीं जाता है, तो जो भी नाइट्रोजन यौगिकीकरण उसको बोलते हैं, यानी कि जो भी कंपाउंडिंग होती है उसकी, वो सूक्ष्म जीवों की गतिविधियों द्वारा होती है, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म की जो भी <clears throat> मूवमेंट हो रहा है उसी के द्वारा हो रहा है। अब हम लोग चढ़ते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन पर। नाइट्रोजन फिक्सेशन, आइए, नाइट्रोजन फिक्सेशन या नाइट्रोजन स्थिरीकरण, इसे हिंदी में बोलेंगे नाइट्रोजन स्थिरीकरण। हिंदी वाले विद्यार्थी लिख लेंगे स्थिरीकरण, नाइट्रोजन स्थिरीकरण। नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्या है पहले एक बार समझा देता हूं, फिर इसमें जो लिखी है चीजें वो बताऊंगा आपको। पहले तो समझिए बहुत ही टफ प्रोसेस है, यानी कि जटिल जैविक प्रक्रिया है, जिसमें वायुमंडल की जो नाइट्रोजन होती है सबसे पहले अमोनिया में बदलती है, फिर अमोनिया एसिड में बदल जाती है। तो पहले अमोनिया में बदली, फिर अमीनो एसिड में बदली, और अमीनो अम्ल या अमीनो एसिड जो होता है वो प्रोटीन का बिल्डिंग ब्लॉक है, यानी कि प्रोटीन उसी से बनता है। फिर नाइट्रोजन स्थिरीकरण प्रोसेस दो तरह की होती है। पहला मैंने बताया था आपको कि या तो बिजली चमकने से, ठीक है, या आपका वर्षा के द्वारा, और दूसरा जो भी जैविक नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु वाणु होते हैं उनसे होती है। बिजली के द्वारा कैसे होती है वो समझ लेते हैं। <clears throat> देखिए यहां पर लिखा हुआ है बिजली के द्वारा कैसे होती है। बिजली के द्वारा ऐसे होती है कि इतनी ज्यादा एनर्जी उत्पन्न होती है जब भी कोई तड़ित चालक या इस तरह का लाइटनिंग होती है, तो वायुमंडल में जो नाइट्रोजन होती है तो वो तुरंत ऑक्सीजन से जुड़ जाती है और नाइट्रिक ऑक्साइड बनाती है। ये चीज याद रखिएगा, वायुमंडल की ऑक्सीजन, वायुमंडल की नाइट्रोजन ऑक्सीजन से जुड़ करके नाइट्रिक ऑक्साइड बनाती है। <clears throat> ठीक है, और नाइट्रिक ऑक्साइड बनाने के बाद फिर ये ऑक्सीकृत एक बार और होती है तो नाइट्रोजन परऑक्साइड बना लेती है। क्या बना लेती है? N two O four nitrogen peroxide, ठीक है, नाइट्रोजन परऑक्साइड बदल जाती है। और वर्षा के समय क्या होता है, वर्षा के जल में मिलके ये H N O three form करता है और वर्षा के साथ जमीन पर <clears throat> नीचे आ जाता है। अब नाइट्रिक एसिड जो ये एच एन ओ थ्री बना है इसे नाइट्रिक एसिड बोलते हैं। ये क्या करता है, चूना पत्थर पे क्षारों से अभिक्रिया करता है, नाइट्रेट में परिवर्तित होकर के मिट्टी में संग्रहित हो जाता है और पौधे अपने भोजन के रूप में इसका धीरे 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 समय के साथ प्रयोग करते हैं। ठीक, ये पहला प्रोसेस तो ये था। दूसरा प्रोसेस ये है कि आपका जैविक नाइट्रोजन स्थिरीकरण। अब ये क्या होता है, इसमें ये होता है कि बहुत सारे ऐसे जैविक फैक्टर हैं, ठीक ना, यानी कि बायोटिक फैक्टर हैं आपके, जो कि नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं। अब करते क्या है, जो नाइट्रो नाइट्री नाइट्रीकारक जीवाणु जो होते हैं, जो नाइट्रोजनिस बैक्टीरियाज होते हैं, वो क्या करते हैं, नाइट्रेट और नाइट्राइट में ऑक्सीकृत कर देते हैं। जो भी नाइट्रोजन यानी अमोनिया होती है, फिर से एक बार समझिए, कोई भी लिविंग बॉडी है, ठीक है, कोई भी जीव है, तो अगर उसकी डेथ हो गई तो चूंकि प्रोटीन से बना हुआ है तो प्रोटीन सूक्ष्म जीवों द्वारा डिकम्पोज किया जाएगा, अमोनिया बनेगी, ठीक। अब ये अमोनिया जो है, चूंकि वो डायरेक्टली इनटेक करने के लिए, लेने के लिए खतरनाक है, तो कुछ नाइट्रोजन फिक्सेशन वाले बैक्टीरियाज हैं जो इनको नाइट्रेट और नाइट्राइट में ऑक्सीडाइज कर देंगे, ऑक्सीकृत कर देंगे या बदल देंगे। अब ऐसे बैक्टीरियाज हैं कौन-कौन से, नाम याद रखिएगा, नाम बहुत महत्वपूर्ण है। एजेटोबैक्टर, क्लोस्ट्रीडियम, राइजोबियम, ये दलहनी फसलों में पाया जाता है, राइजोबियम जीवाणु, क्लेबसिएला, क्लोरोबियम, रोडोस्पाइरिलम। तो ये कुछ नाम है जिसमें से एजेक्टोबैक्टर, क्लोस्ट्रीडियम, राइजोबियम, ये तीनों तो भर भर के पूछा हुआ है एग्जामिनेशन में। आप अगर प्रीवियस ईयर पेपर देखोगे साइंस का या एग्रीकल्चर का पोर्शन अगर कहीं पर अलग से दिया है तो उसका बहुत पूछा हुआ है। इसके अलावा क्या है, बीजीए है। बीजीए क्या होता है, ब्लू ग्रीन एल्गी, नील हरित शैवाल। नॉस्टॉक, नॉस्टॉक ऐसे ही लिखा जाता है, नॉस्टॉक, ठीक है। एनाबीना, एनाबीना का भी नाम सुना होगा आपने, ठीक है। कुछ शैवाल हैं ये सब। उसके बाद एलोसिरा है, ग्लोस्ट्रियोट्राइकिया है, ग्लोइयोट्राइकिया, ओके। इसके अलावा भी कुछ कुछ पाए जाते हैं, रिबुलेरिया पाया जाता है, कैलोथ्रिक्स पाया जाता है और भी बहुत सारी चीजें। तो ये भी नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं। इसके अलावा पहला प्रोसेस ये था नाइट्रोजन फिक्सेशन का। फिर आता है अमीनोफिकेशन। अमीनोफिकेशन क्या होता है, जैसा कि नाम से पता चल रहा है, अमोनियाकरण, यानी कि कोई जीव मर गया, ठीक है, उसके शरीर को डिकम्पोज अपघटन करने पर नाइट्रोजन वायुमंडल में निकलती है। कुछ ऐसे सिम्बियोट होते हैं, सहजीवी होते हैं, जो नाइट्रोजेनेसिस करते हैं या नाइट्रीकारक एंजाइम की सहायता से ऑक्सीजन की अब्सेंस में ही वायुमंडल में नाइट्रोजन को अमोनिया के रूप में जो है, ठीक है, तो ये था आपका अमोनिफिकेशन, यानी कि अमोनिया के रूप में धीरे धीरे नाइट्रोजन को अपघटित करके निकाल देते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि फ्रॉम डेड ऑर्गेनिज्म NH3 जो है वो निकाल दी जाती है, अमोनिया जो है वो निकाल दी जाती है, इसे अमोनिफिकेशन कहते हैं। फिर आता है नाइट्रिफिकेशन। नाइट्रिफिकेशन या नाइट्रीकरण क्या है?
नाइट्रिफिकेशन या नाइट्रीकरण क्या है? मेटाबॉलिज्म के बाद क्या होता है कि जो भी जीव होता है वो उसके पास जितनी एक्स्ट्रा नाइट्रोजन बचती है वो आपकी सॉइल जमीन में चली जाती है, उत्सर्जित हो जाती है, इमिट कर देते हैं जमीन में। उसके बाद क्या होता है, बहुत सारे ऐसे जीवाणु होते हैं जो कि उसको नाइट्रेट में परिवर्तित कर देते हैं, यानी कि जितनी भी अमोनिया आपके जमीन में जा रही थी, जीवाणु क्या करते हैं, उसको नाइट्रेट में बदल देते हैं और ये पूरी प्रोसेस नाइट्रीकरण कहलाती है। मतलब सिंपल सी बात समझिए कि मेटाबॉलिक प्रक्रिया के बाद जितनी एक्स्ट्रा नाइट्रोजन है उसको जमीन में एमिट कर दिया जाता है, उत्सर्जित कर दिया जाता है, एक्सक्रीट कर दिया जाता है और वहां पर बहुत सारे ऐसे जीवाणु होते हैं जो उस अमोनिया को नाइट्रेट के फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। इसमें एक जीवाणु का नाम है नाइट्रोमोनास, ठीक है। नाइट्रोमोनास जो है उसको कन्वर्ट करता है, तो इसका नाम याद रखिएगा नाइट्रोमोनास, ठीक है। अब किस तरह ये प्रोसेस होती है वो मैंने आपको बता दिया है कि मेटाबॉलिज्म के बाद ऑर्गेनिज्म जो है एक्स्ट्रा एन टू एक्स्ट्रा नाइट्रोजन को सॉइल में डालते हैं और सॉइल में एन एच थ्री से नाइट्रेट में कन्वर्जन होता है। इसी तरह डी नाइट्रिफिकेशन भी है सेम, और अमोनिया का ऑक्सीकरण भी है। अब अगर हम बात करें अवसादीय सेडिमेंट्री साइकिल की, तो सेडिमेंट्री साइकिल में बस हम एक ही साइकिल पढ़ेंगे जिसका नाम है फॉस्फोरस साइकिल। इसके अलावा सल्फर साइकिल भी है, वो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में देख लेंगे या फिर आप खुद कर लीजिएगा। जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। फॉस्फोरस साइकिल क्या है? फॉस्फोरस का जो भी स्टोरेज है वो चट्टान में होगा या फिर फॉस्फेट के फॉर्म में होगा, ठीक है। और इसी रूप में वो क्या करेगा, लिविंग ऑर्गेनिज्म में आता है। जो फॉस्फोरस की साइकिल होती है वो पूरे Nutrient Cycle में सबसे स्लो प्रोसेस होता है, मतलब सबसे धीरे धीरे अगर किसी की साइकिल चलती है तो चलती है फॉस्फोरस की। और वायुमंडल में ये पाया कहाँ जाता है, अगर कोई पूछे कि फॉस्फोरस जनरली आपके एटमॉस्फेयर में कहाँ पाया जा रहा है, तो जो हमारी धूल होती है ना, धूल में फॉस्फोरस पाया जाता है या रॉक्स में पाया जाता है, तो रॉक्स से ही धीरे धीरे टूट करके धूल और मिट्टी बनती है, तो धूल में फॉस्फोरस पाया जाता है। फॉस्फोरस क्यों जरूरी है? आपको पता है कि जब भी आपका सिंचाई होती है या फर्टिलाइजर, सॉरी फर्टिलाइजर जब पड़ते हैं तो उसमें आपको पता है कि एक तो पोटेशियम डाला जाता है, पोटास, ठीक है, और फॉस्फोरस भी कुछ मात्रा में उसमें पड़ा होता है। तो फॉस्फोरस जो है वो किसी भी प्लांट या फिर एनिमल के वृद्धि के लिए, ग्रोथ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। और ये फॉस्फोरस तो ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे बनता क्या क्या है, तो न्यूक्लिक एसिड में फॉस्फोरस होता है, सेल मेम्ब्रेन में फॉस्फोरस होता है, किसी भी एनर्जी ट्रांसफर में अगर कोशिकीय ऊर्जा ट्रांसफर हो रही है, कोशिकीय ऊर्जा स्थानांतरण में फॉस्फोरस का यूज होता है, हमारी हड्डियों में फॉस्फोरस होता है, हमारे दांतों में फॉस्फोरस होता है, ठीक है। इसी तरह सेम एनिमल्स में भी फॉस्फोरस जो है उनके हड्डियों, दांतों सब में होता है।
तो यहाँ यहाँ जो है पाया जाता है फास्फोरस। माइकोराइजा जिसे कवक मूल कहते हैं, उनके द्वारा जो हायर प्लांट्स होते हैं, ठीक है, तो माइकोराइजा क्या करता है कि फास्फोरस का जो भी एब्जॉर्प्शन है उसमें तेजी ला देता है। तो एक नाम याद रखिएगा, माइको माइकोराइजा। माइकोराइजा क्या करता है, फास्फोरस के अवशोषण में तेजी ला देता है, ठीक है। तो मैंने जो बताया वो यहीं पे है कि रॉक्स हो गया, सॉइल्स हो गया, इन फॉर्म ऑफ फॉस्फेट्स होता है। Phosphate slow overall, slowest overall all cycle, जितनी भी न्यूट्रिएंट साइकिल है उसमें सबसे स्लो होता है। Nucleic acid, plants, animal cell membrane, cellular energy transfer और बोन एंड टीथ, सब में क्या होता है, फास्फोरस पाया जाता है। और जब कोई भी जीव मर जाता है, यानी कि उसका मृत हो जाता है, डेड हो जाता है, तो जीवाणुओं द्वारा फास्फोरस का अपघटन या डिकम्पोजिशन हो जाता है। फिर निकलता कैसे फास्फोरस, तो आपको पता है फॉस्फेट के फॉर्म में निकलता है, ठीक है। यही है कि एक एग्जांपल और देता है कि समुद्री पक्षी जो होते हैं उसमें फास्फोरस चक्र की भूमिका होती है। जो पेरू का तट है वो आप जान रहे होंगे साउथ अमेरिका में है। पेरू के तट पर पाए जाने वाले जो गुआनो निक्षेप है, यानी कि गुआनो डिपॉजिट्स है, वहां पर आपका फास्फोरस इस टाइप में देखा जा सकता है, क्योंकि जो पक्षी हैं उनकी मदद से जो है बहुत सारा फास्फोरस का डिपॉजिट वहां पर हुआ है, ठीक है, उत्सर्जी पदार्थों से उनके। तो ये साइकिल है टोटल कि डिकम्पोजर्स हैं, डिकम्पोजिशन के द्वारा पहुंचा, एनिमल्स के द्वारा इनकॉर्पोरेशन में पहुंचा, एब्जॉर्प्शन बाय प्लांट हो रहा है, फॉस्फेट रिजर्व जो है अंडरग्राउंड कुछ फॉस्फेट रिजर्व है, वेदरिंग ऑफ रॉक यानी कि रॉक के टूट फूट से फास्फोरस निकल रहा है, फर्टिलाइजर के रन ऑफ से, फार्म लैंड यानी कि जहाँ पर खेती हो रही है वहाँ पर जो फर्टिलाइजर यानी कि पता ही होगा आपको खादें जो पड़ी हैं उनके रन ऑफ से आपने पानी डाला तो वो चले गए, अंडर वाटर चले गए, तो यहाँ पर फॉस्फेट का रिजर्व बनता है, ठीक है। Geological upliftment and formation of new rock, नए रॉक के बनने से भी फॉस्फेट के फॉर्म में निकलता है। तो इस तरह से फॉस्फेट का जो है फास्फोरस के रूप में निकलता है। और जो मैं बता रहा था कि पेरू का जो तट है, तो पहले फोटो बना लूँ तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा, ठीक है। ये साउथ अमेरिका आपका है, साउथ अमेरिका में ये जो पोर्शन है, ठीक है, लगभग लगभग थोड़ा बहुत गड़बड़ होगा इसमें, बेसिकली ऐसा है कुछ, ठीक है, अंदर की ओर है पेरू। तो मैं फिर से एक बार बनाता हूँ, ठीक है, ये जो तट है पेरू, ठीक, पेरू जो है वहां पर <clears throat> मैंने बताया था कि गुआनो जो होते हैं, गुआनो निक्षेप के नाम से इसे जाना जाता है। और ये होता क्यों है? ये होता तो वहां पर जो बर्ड्स पाई जाती थी, ठीक है, उनके एक्सक्रीटा के नाते, यानी कि उनके जो मल निक्षेप होते हैं उनके कारण यहाँ पर बहुत ज्यादा फास्फोरस का स्टोरेज पाया जाता है। तो एक साइकिल बचती है हमारी सल्फर साइकिल। सल्फर साइकिल में भी मोस्टली चीजें हम जानते ही हैं, जो मैं कुछ कुछ चीजें आपको बता देता हूँ। होता क्या है कि जितनी भी चट्टानें होती हैं, पायराइट्स चट्टानें होती हैं, यानी कि सल्फर के साथ जो क्रिया करके बनती हैं या फिर सल्फर की चट्टानें हैं, उनके फॉर्म में आपका सल्फर पाया जाता है। और किसी भी अपक्षय इरोजन के द्वारा या फिर विदरिंग के द्वारा, अपक्षय अपरदन किसी के द्वारा भी वो जैविक पदार्थों के विघटन से या जीवाणुओं या कवकों के विघटन से आपका जो सल्फर है वो स्थलीय यानी कि टेरेस्ट्रियल और जलीय यानी कि एक्वेटिक पारितंत्र में, इकोसिस्टम में आ जाती है। और सल्फर जो है वो सल्फर डाइऑक्साइड के द्वारा या सल्फर सल्फाइड के द्वारा वायुमंडल में पाई जाती है। जब आपकी एसिड रेन होती है तो उसमें भी सल्फर होता है, चिमनियों से निकलने वाले धुएं में सल्फर होता है। तो ये साइकिल पूरी चलती रहती है। दो तीन तरीके से इनका जो है विघटन होता है, जैसे एरोबिक होता है यानी कि वायु की उपस्थिति में, उसमें एस्परजिलस एक होता है। एस्परजिलस मैंने बताया था मशरूम लाइक एक स्ट्रक्चर होता है, कभी कुछ लोग उसको मशरूम से कंफ्यूज भी कर जाते हैं। एस्परजिलस जहरीला होता है, तो वो आपके फास्फोरस सल्फर का जो है विघटन करता है। उसी के अलावा एनारोबिक क्रियाओं में, अवायवीय क्रियाओं में एस्केरेशिया कोलाई होता है या प्रोटियस होता है, ये जीवाणु जो है फास्फोरस का विघटन करते हैं। तो कुल मिला के आपका सबसे खतरनाक जो जल के साथ मिलकर बनाता है एच टू एस ओ फोर होता है, इसी कारण अम्ल वर्षा होती है, मृदा निक्षेपों में बर्बादी करता है, ठीक है। तो ये कुछ चीजें हैं जो कि मैं नेक्स्ट लेक्चर में बिल्कुल एक पिक्टोग्राफिक रिप्रेजेंटेशन के साथ, फोटो के साथ आपको बताने का प्रयास करूंगा। तो आज के लेक्चर के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं कि जितनी भी Nutrient Cycle है, हालांकि वो थोड़ा बोरिंग चैप्टर है, लेकिन आपको समझ में आया होगा कि होता क्या है, कहां कहां से आ रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।